हे दोस्तों लिविस मेडिसन टर्मन एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे, जिन्हें कंट्रोवर्शियल फिगर भी माना जाता है। क्यों? वेल अभी पता चलेगा। देखो, बात ये थी ना कि लिविस ने एक स्टडी करी थी the genetic studies of geniuses नाम की, जो कि करंटली भी the oldest and longest running longitudinal study है साइकोलॉजी की फ़ील्ड में, जिसके अंदर ना वो इंटेलिजेंस को लेकर जीनियस को लेकर स्टडी कर रहे थे। अब देखो, बात यह है ना कि अगर आपको किसी इंसान का वेट चेक करना होगा तो आप वेट मशीन पर उसका वेट चेक कर सकते हो। अगर किसी की हाइट चेक करनी है तो आप मेजर टेप लेकर हाइट चेक कर सकते हो। लेकिन जो इंटेलिजेंस है ना, उसे मेजर करना बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। कई सारे साइकोलॉजिस्ट लोग है ना, आपस में झगड़ा भी करते हैं कि इंटेलिजेंस को एक्जैक्टली स्टडी कैसे करना चाहिए, उसको मेजर कैसे करना चाहिए। आपको पता ही होगा, कुछ लोग आईक्यू से इंटेलिजेंस को नापते हैं, कुछ लोग अलग अलग तरीके से नापते हैं। मैंने एक वीडियो भी बनाया था हावर्ड गार्डनर की बुक पे, जो कि एक साइकोलॉजिस्ट थे, कैसे उन्होंने बताया था कि जो इंटेलिजेंस होती है ना, वो कई अलग अलग टाइप की होती है। आईक्यू एक सही तरीका नहीं है इंटेलिजेंस को डिफाइन करने के लिए। आपने भी देखा होगा कि कुछ लोग मैथ्स में बहुत अच्छे होते हैं, कुछ लोग लॉजिकली बहुत अच्छे होते हैं, कुछ लोग म्यूज़िक में बहुत अच्छे होते हैं, कुछ लोग इमोशनली बहुत अच्छे होते हैं, अच्छे से बात कर पाते हैं। ऐसी हर इंसान के पास अलग अलग टाइप की इंटेलिजेंस होती है। ऐसी कई सारे साइकोलॉजिस्ट लोग अपने अपने तरीके से ना इंटेलिजेंस को डिफाइन करने की कोशिश करते हैं, उसे मेजर करने की कोशिश करते हैं। ना ये जो लुइस थे ना, उन्होंने क्या किया था ना अपने स्टडी में, वो इंटेलिजेंस को आईक्यू के बेसिस पे ही स्टडी कर रहे थे और उनकी एक वाइल्ड थियरी भी थी। अब उन्होंने क्या किया मालूम, आईक्यू इस फॉर्मूला के बेसिस पे आईक्यू देखना चालू किया। उन्होंने डिफाइन किया कि अगर हम ऐसे मेजर करेंगे और जो भी इंसान के आईक्यू है ना हंड्रेड से ऊपर आएगा ना, वो लोग गिफ्टेड बच्चे होंगे, और हंड्रेड के नीचे जो भी आएँगे ना बच्चे, आप उनको बोल सकते हो वो स्लो बच्चे हैं और स्मार्ट बच्चे नहीं है। ना ये जो लुइस थे ना, वो चाहते थे कि ना जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं ना, उनके ऊपर ज्यादा ध्यान दिया जाए, उनको ना अलग से स्कूल दिया जाए, बिकॉज़ ये लोग ये ना सोसाइटी को फॉर्म करेंगे। जबकि जो समझदार बच्चे नहीं होते, जिनका आईक्यू हंड्रेड से कम होता है ना, उन लोगों के लिए अलग से स्कूल होनी चाहिए, उनको वर्कर्स बनाना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए, ऐसे टाइप की उनकी सोच थी ना। इस चीज को प्रूफ करने के लिए ना वो स्टडी कर रहे थे। वो ये दिखाना चाहते थे कि जो बच्चों के आईक्यू अच्छा होता है ना, वो बच्चे हर चीज में ऑन एवरेज काफी अच्छे होते हैं, वो समझदार होते हैं। और जैसा मीडिया पोर्ट्रे करता है कि इंटेलिजेंट लोग शाय होते हैं, कम बोलते हैं, वैसे नहीं होते हैं, डल से नहीं होते हैं, बल्कि वो लोग ऑल राउंड अपनी लाइफ में बहुत अच्छा करते हैं। इसीलिए लुइस ने क्या किया पता है कि अमेरिका के ये कैलिफोर्निया में इन गिफ्टेड बच्चों के ऊपर स्टडी करना स्टार्ट किया। उन्होंने क्या किया, स्कूल वगैरह बाकी सारी जगह से हंड्रेड के आईक्यू के ऊपर जो भी बच्चे थे ना, उन लोगों को जमा करना स्टार्ट किया और उनके ऊपर रिसर्च करना स्टार्ट किया। स्टार्टिंग में उन्होंने सोचा था कि मैं ना हजार मोस्ट इंटेलिजेंट बच्चों को लूंगा और उनके ऊपर स्टडी करूंगा, बट जैसे जैसे बात आगे बढ़ती गई, उनको है ना हजार के बजाय डेढ़ हजार के आसपास बच्चे मिल गए। और फिर स्टडी जैसे आगे बढ़ती गई, वो डेढ़ हजार से दो हजार बच्चे हो गए, जिनके अंदर कई सारे मेल्स और फीमेल्स थी। ना जब लुइस ने इनके ऊपर स्टडीज करना स्टार्ट की कई लॉन्ग टाइम पे, जिनके अलग अलग इंटरेस्ट थे, अलग अलग शौक थे, सारी चीजें थी, तो वो ऐसा दिखाने की कोशिश करते कि ये सारे बच्चे हैं ना, जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं, वो हर फील्ड में बहुत अच्छे हैं और ऐसा है वैसा है। बट जो इनकी नीयत थी ना थोड़ी अलग ही थी, बिकॉज इन्होंने इंटेलिजेंट कैटेगरी में सिर्फ व्हाइट बच्चों को लिया था और ब्लैक बच्चों को नहीं लिया था, अलग कलर के बच्चों को नहीं लिया था। कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो कि ये थोड़े बायस्ड थे। तो इसीलिए जब इनकी मौत हो गई ना, तो उसके बाद कुछ अलग साइंटिस्ट ने उनकी जगह ली और इसी रिसर्च को कंटिन्यू करा। रॉबर्ट रिचर्डसन सीयर्स, इन्होंने स्टडी को आगे लेके गया और इसके बाद जब अनबायसली इन्होंने स्टडी को देखा तो उनको एक इंटरेस्टिंग सी बात पता चली। उन्हें पता चला कि देखो, इन्होंने जितने भी इंटेलिजेंट बच्चों को लिया था ना, उन सभी बच्चों में से 50% से ज्यादा लोगों ने ग्रेजुएशन कंप्लीट करी थी, जबकि उस टाइम पे जो एवरेज लोगों की ग्रेजुएशन का लेवल था ना, वो सिर्फ 8% था और यहाँ पे 50% से ज्यादा लोगों ने ग्रेजुएशन कंप्लीट करी थी। अब हाँ, इन जितने भी बच्चे थे ना, उनमें से कुछ बच्चे थे जिन्होंने अच्छा किया था अपनी जिंदगी में। इनमें से एक दो अच्छे राइटर बने, एक बच्चा अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन का प्रेसिडेंट बना और ऐसे ही कुछ बच्चों ने अच्छा किया था। लेकिन इंटरेस्टिंग बात ये थी ना कि मैक्सिमम जो बहुत समझदार बच्चे थे ना, वो लोग की जो ज़िंदगी थी वो बहुत ही ज़्यादा एवरेज थी। उनके जो अचीवमेंट थे वो बहुत ही ज़्यादा एवरेज थे। मैक्सिमम समझदार बच्चे क्या कर रहे थे? वो टीचर्स बन रहे थे और मंडेन टाइप की जॉब्स कर रहे थे। कुछ लोग पुलिसमैन बन गए थे, कुछ सीमैन बन गए थे, कुछ टाइपिस्ट बन गए थे, इवन कुछ लोग फाइलिंग क्लर्क बने थे। ये सभी लोग आईक्यू में बहुत ज़्यादा थे, बट स्टिल इनकी जो अचीवमेंट थी वो बहुत ही ज़्यादा एवरेज थी। और इसी रिसर्च के एंड में फिर ये समझ में आना, जो इंटेलेक्ट होता है, जो अच्छे मार्क्स होते हैं, स्कूल में अच्छा परफॉर्म करना होता है, वो इंटेलेक्ट और जो अचीवमेंट्स होती है बच्चों की, वो हैंड इन हैंड नहीं जाते हैं। मतलब ये ज़रा भी ज़रूरी नहीं है कि अगर एक इंसान बहुत इंटेलेक्चुअली बहुत अच्छा है, मार्क्स बहुत अच्छे ला रहा है, स्कूल में अच्छा कर रहा है, तो उसकी ज़िंदगी में उसके जो अचीवमेंट्स रहेंगे वो भी बहुत ज़्यादा अच्छे रहेंगे। और इससे रिलेटेड एक अच्छा कोट भी है कि सक्सेस और failure in anyone's life depends upon individual capability which must be channelise correctly. मतलब इन शॉर्ट ये भी बोल सकते हो आप, एजुकेशन का और सक्सेस का ना तालमेल कई बार नहीं बैठता है। ज़रूरी नहीं है कि एक बंदा बहुत ज़्यादा एजुकेटेड है तभी वो सक्सेसफुल बनेगा। इनफैक्ट इसका अपोजिट आपने कई बार देखा होगा दुनिया में कि जो लोग है ना एजुकेशनली बहुत अच्छा नहीं करते लाइफ में, वो लोग बहुत सारे अच्छे अच्छे लोगों को अपने अंडर जॉब पे रखते हैं। अब देखो इसका मतलब ये नहीं बोल रहा हूँ कि सारे फेलियर्स जो होते हैं, जो अच्छे नहीं होते एजुकेशन में, वही लोग सक्सेसफुल बनते हैं, नहीं ऐसा भी नहीं है। बिल गेट्स, इलॉन मस्क, ये सारे लोग काफी समझदार है। बिल गेट्स तो स्कूल और मार्क्स में काफी अच्छे थे, बट बात यही है ना कि एजुकेशन और सक्सेस का रिलेशनशिप नहीं है, आपको ये समझ में आना चाहिए। और ऐसा क्यों है? वेल इससे रिलेटेड ही पांच रीजन आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि क्यों कई बार जो एजुकेशन होती है ना वो सक्सेस को डिफाइन नहीं करती है, और इसके अपोजिट कई बार जो बच्चे एजुकेशन में अच्छे नहीं होते हैं वो लोग क्यों इतने सक्सेसफुल बन पाते हैं, जबकि जो कई बार टॉपर्स होते हैं जो बहुत अच्छा मार्क्स लाते हैं वो लोग कई बार नॉर्मल जॉब में फंस जाते हैं और फेलियर्स के लिए काम करते हैं। पहला रीजन नंबर वन है कैरेक्टर ओवर एग्जाम्स। आपको पता है जापान में ना जब तक एक बच्चा दस साल का नहीं होता है या फिर फोर्थ स्टैंडर्ड तक नहीं पहुंचता है ना, तब तक उसके एग्जाम्स नहीं लिए जाते हैं। अच्छा, वो लोग जब एग्जाम नहीं लेते हैं तो लोग फोकस किस पे करते हैं? पहले वो लोग फोकस करते हैं बच्चे के कैरेक्टर को डिफाइन करने में, उनके बिहेवियर, उनके सेल्फ कॉन्फिडेंस, ऐसी चीजों पे फोकस करने पे वो ध्यान देते हैं कंपेयर टू बस रट्टा मार के एग्जाम लेने के। वो ऐसी चीजों पे फोकस करते हैं जो जिंदगी भर उस बच्चे की लाइफ में उसे हेल्प करेगा, जो होता है उसका कैरेक्टर। Because देखो वो लोग समझते हैं कि कई बार जो बच्चे हैं ना स्टूडेंट्स, मार्क्स तो बहुत बार अच्छे लेके आ जाते हैं, लेकिन वो लोग कई बार जिंदगी में हार जाते हैं। उन लोगों से बात करने नहीं आता है, उनके पास डिसिप्लिन नहीं होता, उनके पास प्रॉपर कैरेक्टर नहीं होता है, उन्हें लोगों को हैंडल करने नहीं आता है, उन्हें रिलेशनशिप फॉर्म करने नहीं आता है, और कई बार वो लाइफ में फेलियर बन जाते हैं कई बार टॉपर बनने के बाद भी। इसीलिए वो लोग पहले स्टार्टिंग में कैरेक्टर पे फोकस करते हैं। आपको पता ही होगा जापान की हिस्ट्री कितनी खतरनाक है। वहां पे एक नहीं बल्कि दो न्यूक्लियर बॉम्ब्स गिराए गए थे। जो एक्सपर्ट्स है ना वो लोग बोलते थे कि यार जापान है ना इस वजह से ना बहुत पीछे रह जाएगा दुनिया में, वो लोग अपनी इकोनॉमी को बढ़ाने में ना बहुत ज्यादा टाइम लग जाएंगे, सेंचुरीज लग जाएंगे। लेकिन क्या ऐसा हुआ? नहीं, ऐसा नहीं हुआ। जापानीज लोग आज के टाइम पे आप बोल सकते हो दुनिया के सबसे लीडिंग लोगों में से एक है। जापान की इकोनॉमी जो है वो वर्ल्ड की लीडिंग इकोनॉमीज में से एक है। वो जितने टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड है, जितने डिसिप्लिन्ड है, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सारी चीजें फुल टॉप लेवल है पूरे वर्ल्ड में। और ये सब कैसे पॉसिबल हो पाया? वेल इसके कई रीजन में से एक बहुत बड़ा रीजन ये है because जापानीज लोगों का जो कैरेक्टर होता है ना, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होता है। वो लोग डिसिप्लिन लोग होते हैं, उनका वर्क एथिक्स बहुत अच्छा होता है, वो बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्टिव लोग होते हैं, आप बोल सकते हो। ब्रायन ट्रेसी का मैं एक इंटरव्यू देखा था, उसके अंदर उन्होंने बताया था कि कैसे जो जापानीज लोग होते हैं वो लोग इतना लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं because वो लोग बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्टिव रहते हैं। और प्रोडक्टिविटी भी कैसे बढ़ती है? अच्छा कैरेक्टर, अच्छे वर्क एथिक्स डेवलप करने से, जो लोग कई बार काइजन मेथड से करते हैं। काइजन मतलब क्या होता है आपको मैंने कई बार अपने वीडियोस में बताया, आई बटन में भी होगा, कि हर बार अपने आप को थोड़ा सा इंप्रूव करना, एक परसेंट इंप्रूव करना। और ऐसी जब आप अपने आप को इंप्रूव करते रहोगे तो क्या होगा, आप एक साल में थर्टी सेवन टाइम से भी ज्यादा अपने आप को इंप्रूव कर सकते हो, अगर आप हर दिन बस अपने आप को एक परसेंट इंप्रूव करते हो तो। और एक काइजन मेथड होता है। अब देखो शॉर्ट करके मैं आपको बताऊँ तो पहला रीजन क्यों कई बार फेलियर्स लोग टॉपर से आगे निकल जाते हैं, because वो लोग है ना कई बार एग्जाम से ज्यादा कैरेक्टर बिल्ड करने पे फोकस कर पाते हैं। जो फेलियर्स लोग होते हैं ना, कई बार उनका जो कैरेक्टर है वो काफी ज्यादा स्ट्रांग बनता है, उनका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है ना वो कई बार फेलियर होने के बाद भी काफी अच्छा होता है। आप बोल सकते हो सिंपल शब्द में उनको दुनियादारी भी पता होती है और उनका एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर होता है जो उनको लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है, जो कई बार एक टॉपर नहीं कर पाता है। अब अगर आप चाहते हो कि आपका भी एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर डेवलप होना, जो सबसे ज्यादा जरूरी होता है सक्सेस के लिए, तो उसके ऊपर एक बुक है seven habits of highly effective people, जिसके अंदर वो कैरेक्टर के बारे में बहुत अच्छे से बात करता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाके हमारी ओवीबी मतलब ऑनलाइन videobooks खरीद सकते हो, जहाँ पे आपको पूरी वीडियो फॉर्मेट में वो बुक की सारी नॉलेज मिल जाएगी बहुत आसानी से। इस बुक के ऊपर हमने ऑफ भी रखा है, तो आप अभी जाके वो बुक को खरीद सकते हो। सेकंड रीजन है द पावर ऑफ persistence. आपने दशरथ मांझी की स्टोरी तो जरूर सुनी होगी, उनके ऊपर एक मूवी भी बनी थी ना जिसमें नवाजुद्दीन सिद्दीकी थे, काफी अच्छी मूवी थी। वो मूवी देखोगे या फिर अगर आप उनकी स्टोरी पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा। अब देखो जो दशरथ मांझी थे ना, वो बहुत ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, उनके पास कोई बहुत अच्छी डिग्री नहीं थी, वो स्कूल में टॉपर नहीं थे, बट स्टिल उन्होंने इतनी बड़ी चीज करके दिखा दी जिसकी वजह से दुनिया भर में उनका नाम हुआ, because वो एक परसिस्टेंट इंसान थे। देखो कई बार क्या होता है, जो लोग टॉपर्स होते हैं, जो पढ़ाई में बहुत अच्छे होते हैं ना, कई बार हाँ वो लोग पढ़ाई में एग्जाम्स में तो बहुत अच्छे रहते हैं जिसकी वजह से उनको अच्छे मार्क्स मिल जाते हैं, लेकिन वो लोग लाइफ में ना परसिस्टेंट नहीं रह पाते हैं। और ये चीज आपने भी कई बार नोटिस करी होगी। देखना, देखो कई बार एक बच्चा रहता है जो इंजीनियरिंग में बहुत अच्छे मार्क्स लेके आ जाता है, बट फिर वो इंजीनियरिंग करने लगता है या कुछ और करने लगता है, जहाँ पे भी सोसाइटी उसको धकेलती है वो वहां पे चले जाता है, वो चीज करने लग जाता है और उसके अंदर अच्छे मार्क्स लाके आगे भी बढ़ जाता है, बट स्टिल वो ट्रू सेंस में बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं बन पाता है। क्यों? कि वो किसी एक चीज में परसिस्टेंट नहीं रहता है। जबकि जो फेलियर्स लोग होते हैं ना, वो लोग कई बार आप देखना कि वो लोग कोई एक चीज पकड़ लेते हैं जिसमें वो लोग अच्छे होते हैं और फिर वो लोग उस चीज को परसिस्टेंटली करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, जब तक उन्हें सक्सेस नहीं मिलती तब तक, जिसकी वजह से वो लोग उस फील्ड में इतने हाई लेवल पे सक्सेस अचीव कर लेते हैं जो कई बार टॉपर्स लोग कभी नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनके अंदर वो लेवल का persistence रहता ही नहीं है। और यही है सेकंड रीजन। थर्ड रीजन है द फियर. सैंडर्स जब छह साल के थे ना, तभी उनके पिता की डेथ हो गई थी, जिसके बाद क्या हुआ कि उनकी माँ को काम के लिए जाना पड़ता था दिन दिन भर और सैंडर्स को अपने भाई बहन को संभालना पड़ता था। इसकी वजह से सात साल की एज से ही उन्होंने कुकिंग करना स्टार्ट कर दी थी और दस साल की एज तक ही वो काफी स्किलफुल बन चुके थे। इसके बाद उन्होंने फार्म में काम करना स्टार्ट कर दिया, जिसके बाद उनकी माँ ने ना एक आदमी से शादी कर ली जो जो काफी ज्यादा वायलेंट निकला। वो सैंडर्स से और उनके भाई बहन से ना काफी ज्यादा नफरत करता था, जिसकी वजह से आप बोल सकते हो ना कि सैंडर्स को फिर स्कूल से ड्रॉप आउट लेना पड़ा। तेरह साल की एज में उन्होंने स्कूलिंग छोड़ दी और इसके बाद वो जॉब करने लग गए। स्टार्टिंग में वो घोड़ा गाड़ी होती है ना, उसको पेंट करते थे। पंद्रह साल की एज में वो आर्मी में गए। इसके कुछ साल बाद उन्होंने शादी करी, लेकिन फिर उनका एक बेटा मर गया, जिसकी वजह से फिर उनकी शादी में भी दरार आना स्टार्ट हो गई और उनकी शादी टूट गई। इसके बाद सैंडर्स ने ना बहुत सारी चीजें की। उन्होंने इंश्योरेंस में काम किया, टायर कंपनी में काम किया, एज अ फार्मर काम किया, स्टीम बोर्ड पे काम किया, फेरी बोर्ड पे काम किया, लॉयर बन के काम किया और कई सारी अलग अलग चीज़ें वो अपनी ज़िंदगी भर करते रहे। बट स्टिल उन्हें कोई एक चीज़ नहीं मिल रही थी, जो सच में उनकी कॉलिंग थी। इसके बाद फाइनली जब वो चालीस साल के हुए ना, तब उनको उनकी कॉलिंग मिली। आप बोल सकते हो उनका पैशन उनको समझ में आया, जो था रेस्टोरेंट और खाने बनाने का, जो उनके बचपन से लिंक्ड था। तो फिर उन्होंने इस रेस्टोरेंट के बिज़नेस पे ही काम करना स्टार्ट किया। और जब उन्होंने अपने पैशन पे काम करना स्टार्ट किया ना तो चीज़ें बदलना स्टार्ट हो गई। उन्हें आप बोल सकते हो सक्सेस मिलना स्टार्ट हो गई। उनका एक बड़ा सा रेस्टोरेंट बन गया था, जहाँ 140 से ज़्यादा लोग बैठ सकते थे। बट फिर 65 की एज तक क्या हुआ पता है? किसी रीजन की वजह से उनका जो रेस्टोरेंट का बिज़नेस था, वो एक फेलियर में तब्दील हो गया, वो एक फेलियर बन गया। 65 की एज में उन्होंने अपना सब कुछ खो दिया था। उनके पास कुछ बचा था तो बस सोशल सिक्योरिटी चेक जिसमें उन्हें 105 डॉलर मिलते थे। ना कोई भी नॉर्मल इंसान होता ना तो वो यहाँ पे क्विट कर देता, अपनी बची कुची ज़िंदगी को जैसे तैसे काटने की कोशिश करता। लेकिन सैंडर्स ऐसे नहीं थे। उन्होंने इस टाइम पे 65 की एज में ही फिर उस 105 डॉलर्स के साथ अमेरिका घूमना स्टार्ट किया। Because उन्होंने पिछले 10 साल में एक रेसिपी क्रिएट करी थी। एक ऐसी रेसिपी जो उनको लगता था कि धमाल मचा देगी, क्योंकि वो बहुत ही टेस्टी थी। तो वो इसी रेसिपी को लेके एक पार्टनर को ढूँढने के लिए पूरे अमेरिका घूमने लग गए। ना ये चीज़ बोलने में जितनी ईजी लग रही है, उतनी थी नहीं। जब वो अपना ऑफ़र लेके लोगों के पास जाते थे तो लोग उनके ऊपर हँसते थे। उनके मुँह पे दरवाजे बंद कर देते थे, उन्हें भगा देते थे और उन्हें रिजेक्शन पर रिजेक्शन मिलती ही जाती थी। इनफैक्ट आपको पता है उन्हें टोटल 1009 टाइम्स लोगों ने रिजेक्ट किया था। अलग अलग लोगों ने रिजेक्ट किया था, जिसके बाद फाइनली एक इंसान जाके मान गया। और बस फिर जब वो एक इंसान माना, उसके बाद क्या था? उसके कुछ देर बाद ही उन्हें सक्सेस मिलना स्टार्ट हो गई और उनके 600 से ज़्यादा फ्रेंचाइजीज खुल गए पूरे अमेरिका में। अब क्योंकि सैंडर्स की उम्र बढ़ते जा रही थी तो फिर क्या हुआ? उन्होंने टू मिलियन डॉलर्स में अपनी कंपनी को बेच दिया, लेकिन वो एज अ स्पोक पर्सन उस कंपनी में बने रहे, जब तक वो ज़िंदा थे। और आज आपको पता ही होगा, आज जो के है कोलोनल सैंडर्स है, पूरी दुनिया भर में फ़ेमस है। बीस हज़ार से ज़्यादा के का आउटलेट पूरी दुनिया भर में फैले हुए हैं। और ये सब कैसे हो पाया? ये सब हो पाया because colonel Sanders failure से नहीं डरते थे। देखो मैक्सिमम टॉपर्स जो होते हैं, जो लोग स्कूल में बहुत अच्छा करते हैं ना, आप देखना वो लोग फेल होने से इतना ज़्यादा डरते हैं। इन फेल होना तो दूर की बात है, वो लोग कम मार्क्स से बहुत ही ज़्यादा डरते हैं, जो उनके लिए काइंड ऑफ़ फेलियर ही होता है। जबकि जो फेलियर्स होते हैं उन्होंने फेलियर को टेस्ट किया होता है। उन्हें पता होता है कि फेल हो जाना दुनिया का अंत नहीं है। और वो लोग टॉपर्स के कंपैरिजन में बहुत ही कम डरते हैं फेलियर से। इसकी वजह से जब वो लोग रियल वर्ल्ड में जाते हैं ना, वो लोग ज़्यादा रिस्क ले पाते हैं, वो लोग बड़ी बड़ी चीज़ें करने का सोच पाते हैं। जबकि जो टॉपर्स होते हैं, वो लोग फेलियर से इतना डरते हैं कि वो लोग हमेशा ना रूल्स के हिसाब से ही खेलते हैं। वो लोग हमेशा सेफ़ खेलने की कोशिश करते हैं। सेफ़ जॉब सेफ़ कंपनी इतने पैसे मिल जाए बस। वो लोग फेलियर से इतना डरते हैं, इसलिए वो लोग बड़ी चीज़ें करने की कोशिश तक नहीं करते हैं, इसीलिए वो लोग ज़्यादातर टाइम बड़ी चीज़ें कर भी नहीं पाते हैं। जबकि फेलियर्स लोग अलग अलग तरीके से नई नई चीज़ें ट्राई करते रहते हैं, जो उन्हें सक्सेसफुल बनाने में बहुत ज़्यादा उनकी हेल्प करती है। लास्ट पॉइंट है लैक ऑफ़ thinking ability अच्छा आपको पता है जो सैफ अली खान के पापा थे फादर थे, वो एक क्रिकेटर थे। वेल उनके जो फादर थे ना क्रिकेटर वो चाहते थे कि उनका बेटा भी ना बड़ा होकर क्रिकेटर बने। लेकिन सैफ अली खान जो थे ना, उनको एक्टिंग का ज़्यादा शौक था। इसीलिए उन्होंने अपने फादर की सुनने के बजाय उन्होंने एक्टिंग में ही अपनी करियर बनाने का सोचा। और आज आप बोल ही सकते हो ना कि उनका डिसीज़न काइंड ऑफ़ सही ही था। Because cricketer बनना सच बोलूँ तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है और जिस चीज़ में उनका नाम मन था, ना उनका कुछ था। हाँ सैफ अली खान शायद बॉलीवुड के सबसे बड़े एक्टर नहीं है, लेकिन स्टिल आज के टाइम पे भी वो रेलेवेंट है, उनका नाम हम सब जानते हैं। तो काइंड ऑफ़ आप बोल सकते हो कि वो सक्सेसफुल ही है। और ये वो कैसे कर पाए? Because उन्होंने खुद सोचने की एबिलिटी रखी। जस्ट because उनके फादर ने बोल दिया कि क्रिकेटर बनना है तो इसका मतलब ये नहीं कि उसकी प्रिपरेशन करने लग गए, नहीं।
उन्होंने अपने लिए खुद सोचा, उन्हें क्या पसंद है और वो उस चीज़ की तरफ़ गए। देखो मैक्सिमम फैमिलीज़ में यही होता है, जो बच्चे होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट होता है, लेकिन वो लोग हमेशा अपने पेरेंट्स की, सोसाइटी की, इनकी उनकी सुन के ही हमेशा डिसीज़न लेते हैं। खुद से कोई डिसीज़न नहीं लेते हैं, उनकी खुद की सोच नहीं होती, thinking ability नहीं होती है, जिसकी वजह से लोग अपनी पूरी ज़िंदगी दूसरों के हिसाब से बिताते हैं। और क्योंकि वो लोग हमेशा हर चीज़ दूसरों के हिसाब से करते हैं, इसलिए फिर वो लोग लाइफ में ज़्यादा आगे भी नहीं बढ़ पाते हैं। जबकि देखना आप जो सक्सेसफुल लोग होते हैं ना, जो कई बार है ना स्कूल एजुकेशन में फेलियर ही होता है, वो लोग टीचर, प्रिंसिपल, स्कूल के सिस्टम से हट के खुद की सोच लाना स्टार्ट करते हैं। वो लोग कुछ अलग अलग चीज़ें ट्राई करना स्टार्ट करते हैं और वो लोग अपनी सोच की वजह से, अपने अलग एक्शंस की वजह से फिर लाइफ में कुछ बड़ा भी कर लेते हैं। देखो दुनिया के बहुत समझदार लोग, Bill Gates, Steve Jobs, Mark Zuckerberg, Jack Dorsey, India में अगर आप देखोगे तो कैरी मिनाटी, रितेश अग्रवाल, आमिर खान, ये सारे लोग ही है ना आज अपनी लाइफ में काफी सक्सेसफुल है। लेकिन ये सारे लोग ही है ना ड्रॉप आउट्स भी है। और ये लोग क्यों अपनी लाइफ में इतने आगे बढ़ पाए? Because इन्होंने खुद का सोचा, इनके अंदर thinking ability थी, इन्होंने अपने रास्ते खुद बनाए, ना कि जो एजुकेशन सिस्टम ने एक रास्ता बना के रखा है सिंपल वाला, जिसमें ज्यादा सोचना नहीं पड़ता है आपको। सब दूसरे लोग ही आपके लिए सोच के आपके लिए रख देते हैं कि आपको इतना पढ़ना है, इतने टाइम पढ़ना है, इतने टाइम पे एग्जाम देना है, फिर इसके बाद ये करना है, वो करना है, आपका पूरा प्लान कोई और बना के रखता है। ऐसी चीजों से हटके देखना फेलियर्स लोग खुद के रास्ते बनाते हैं, इसलिए वो लोग लाइफ में आगे बढ़ पाते हैं। वो लोग अपने खुद के रास्ते बनाते हैं, वो लोग अपने पैशन पे काम करते हैं। पैशन की बात चली रही है तो आपको मैं बता दूं, मैंने एक पैशन से रिलेटेड कोर्स भी बनाया था कि कैसे आप अपना खुद का पैशन फाइंड आउट कर सकते हो। उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको नहीं पता है कि आपको अपना पैशन कैसे फाइंड आउट करना है तो एकदम सिंपल वर्ड्स में मैंने आपके लिए अच्छा सा कोर्स बनाया है, काफी साल पहले ही मैंने बनाया था, वो आप जाके ले सकते हो, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये थे वो पांच रीजन जिसकी वजह से आप बोल सकते हो ना कई बार फेलियर्स लोग है ना टॉपर्स से काफी अच्छा कर लेते हैं और टॉपर्स को अपने अंडर काम करवाते हैं। मैं चाहता हूँ एक और रीजन आप कमेंट करके बताओ कि आपके हिसाब से क्यों कई बार फेलियर्स लोग सक्सेसफुल लोग से आगे निकल जाते हैं। शेयर कर इस वीडियो को उन सभी लोगों के साथ जो लोग सिर्फ फॉर्मल एजुकेशन पे बहुत ही ज्यादा फोकस करते हैं, उनको लगता है कि हाँ यहाँ पे मैं टॉपर बन गया तो बस जिंदगी सेट है। ऐसे लोगों के साथ वीडियो जरूर शेयर करो व्हाट्सएप पे, और उनके साथ भी शेयर करो जो लोग फेलियर है, ताकि उनको भी थोड़ा कॉन्फिडेंस मिल सके कि हाँ फेल होना एंड ऑफ the life नहीं होती है, आप अपनी लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हो। और अगर आप ऐसी इंटरेस्टिंग बातें हर हफ्ते फ्री में सीखते रहना चाहते हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाओ। ये सारी बातें मैंने आपको कई सारे अलग अलग बुक्स की हेल्प से लेके बताई है। कौन सी कौन सी बुक्स है डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो जाके आप बुक्स भी पढ़ सकते हो उसकी। अभी के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.